दस Spinners की तैयारी, Australia पर पड़ो भारी। देखिए अब India ने माइंड गेम्स, जैसे कहते हैं Australia स्टार्ट करता है माइंड गेम्स, लेकिन भाई अब India इसको नेक्स्ट लेवल पर ले जा रहा है। Australia ने वहां पर शुरुआत में दिखाया भाई अब डुप्लीकेट अश्विन को आप अपनी प्रिपरेशंस के लिए आप दिखा रहे हो कि हम इस तरीके से प्रिपेयर कर रहे हैं, लेकिन India ने अब हम देख रहे हैं कि सबसे पहले तो आप चार एडिशनल Spinners को देखते हैं कि वहां पर वॉशिंगटन सुंदर होते हैं, सौरभ होते हैं, उनके अलावा Sai Kishore होते हैं और एक लेगी Rahul Chahar होते हैं। चार एडिशनल Spinners आते हैं इंडियन स्क्वाड में, आठ Spinners की तैयारी लग रही थी, लेकिन अब और ज्यादा माइंड गेम्स चल रहे हैं क्योंकि नागपुर कैंप में दो और Spinners ऐड हो गए हैं, Jayant यादव और हम बात कर रहे हैं पुलकित नारंग की, जो दो फोटो आप देख रहे हैं पीछे, अभी रिसेंटली रणजी में भी बड़ा जबरदस्त कर रहे हैं दोनों। लेकिन पुलकित नारंग की अगर हम बात करें, एक क्वालिटी, एक ऑफ स्पिनर और नेथन लायन के लिए अलग तरीके से प्रिपेयर कर रहे हैं India. वहां पर पहले से हम देख रहे हैं आर अश्विन आपके पास हैं, फ्लैटर ट्रेजेक्टरी के लिए आपके पास वॉशिंगटन सुंदर हैं, लेकिन अब दो और ऑफिस ऐड करके Australia के लिए आप एक क्या कह सकते हैं, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजा है कि भाई आप Australia के लिए इसलिए भी कि हम देखिए Spinners की ऐसी तैयारी हो रही है, लेकिन इसलिए भी कि आप सरफेसेस वो एक्सपेक्ट मत करना कि जहां पर बल्लेबाज डोमिनेट करेंगे। India की देखिए प्रिपरेशन जबरदस्त हो रही है, दस Spinners पहले ही आपके पास चार प्रीमियर Spinners आपके स्क्वाड में हैं, फिर चार Spinners ऐड होते हैं और अब दोबारा ऐड ऑन कर रहे हैं India की दस Spinners की तैयारी वहां पर हो रही है। नागपुर में पहला टेस्ट नौ तारीख को है, लेकिन प्रिपरेशंस इस तरीके की कि भाई आप हर हर वैरायटी को ऐड कर रहे हो। वहां पर आर अश्विन आपके पास ऑफ ही हैं, वॉशिंगटन सुंदर आपके पास ऑफ ही हैं, उसके अलावा Jayant यादव हैं, अब अब पुलकित नारंग है। अलग अलग वैरायटी के चार ऑफिस हम देख रहे हैं, अलग अलग क्वालिटी, तो आपको प्रिपरेशंस में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। प्रिपरेशंस चल रही है नेक्स्ट लेवल। उसके अलावा आपके पास लेफ्ट आर्म चाइना मैन है कुलदीप, उसके बाद आपके पास लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स की तैयारी अलग तरीके से, जैसे हम एस्टन एगर की जो Australia बात कर रही है कि हमारा एस्टन एगर आ रहा है, लेकिन आप India की प्रिपरेशंस देखिए, वहां पर जड्डू, अक्षर, Sai Kishore, उनके अलावा सौरभ कुमार, मतलब आपके पास भाई Spinners की भरमार है। तो अब Australia के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाला है क्योंकि माइंड गेम्स की जो शुरुआत से ही हम बात कर रहे हैं, आपने स्टार्ट करा उसे अंजाम India दे रहा है। अब होप यही करेंगे कि भाई अब Australia के जैसे कहते हैं ना हाथ पैर थोड़े से कपकपाए जरूर होंगे। एक तो आप पहले से ही पिच का हवाला देते हो कि भाई प्रैक्टिस में ऐसी विकेटें दे देते हो कि जिसकी हम प्रिपरेशन जो हम सोच भी नहीं सकते कि मैच में कैसा सरफेस मिलेगा, और अब उसके बाद ये डराने वाली चीजें कि भाई चार स्पिनर पहले, फिर चार स्पिनर बाद में, और अब दो स्पिनर, दस Spinners हैं India के पास इस वक्त जो प्रिपरेशंस कराए करा रहे हैं हमारे टॉप ऑर्डर को, जो स्पिन एक बड़ा कंसर्न भी है रिसेंट टाइम में हमने देखा। तो अगर इस तरीके की तैयारी हो रही है तो I think kangaroo का कोई चांस मुश्किल लग रहा है, और होप करेंगे कि जो ये प्रिपरेशंस हैं ये रिफ्लेक्ट करें India की परफॉर्मेंस में भी। तो बड़ी अपडेट यही थी कि भाई अब दस Spinners की तैयारी कर रही है team India. हमने आपको बताया था एडिशनली चार स्पिनर जोड़े गए थे, वहां पर Rahul Chahar थे, वहां पर Sai Kishore थे, सौरभ थे और उनके अलावा वॉशिंगटन सुंदर भी थे, लेकिन अब दो और ऑफिस ऐड कर दिए हैं।
एक उधर नेथन लायन है और हमारे पास चार स्पिनर हैं। तो देखिए एक स्पिनर की तैयारी चार Spinners वहां पर करवा रहे हैं। होप करेंगे India जबरदस्त करे। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं लेता हूं इजाजत। जय हिंद, जय भारत।